टिफ़िन हो या सुबह का नाश्ता, अगर आप रोज़ सोचते हैं कि क्या बनाऊँ तो आज मैं आप सभी के साथ में लेकर आई हूँ फ्रेंड्स बिल्कुल एक नई धमाकेदार ब्रेकफास्ट रेसिपी जिसमें बनाऊँगी आलू वाला चटनी पराठा और साथ ही पहाड़ी रायता। इसका कॉम्बिनेशन बहुत ज़बरदस्त है, एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो चलिए फिर बिना देर की रेसिपी सीख लेते हैं फ्रेंड्स। तो सबसे पहले हमें लेना है मोटर और पैसल। इसमें हमें दो लहसुन की कलियाँ लेनी है, एक हरी मिर्च लेना है, राई दाना आधे छोटे चम्मच, आधे छोटे चम्मच साबुत ज़ीरा लेना है। साथ ही इसमें हमें लेना है थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया। इसी के साथ इसमें पिंच ऑफ हल्दी डालिए कलर के लिए, थोड़ा सा पिंच ऑफ हमें लाल मिर्ची पाउडर डालना है क्योंकि हरी मिर्च भी डाली है हमने। और इसी के साथ हमें इसमें नमक ऐड करनी है टेस्ट के अकॉर्डिंग, मैंने आधे छोटे चम्मच डाला है। और अभी हमें ये सारी चीज़ों को लहसुन, हरी मिर्च और ये जो हरा धनिया है ना, इसे बिल्कुल अच्छे से क्रश कर लेना है और ये कौर सा पेस्ट रेडी हो जाएगा। तो इस तरह से देखिए हमारा ये पेस्ट रेडी है। अभी हमें लेना है दही, तो हाफ कप मैंने दही लिया है, इसमें काला नमक और चाट मसाला पाउडर डाला है। इसी के साथ हमने यहाँ पे जो क्रश करा हुआ पेस्ट है ना, वो डाल देना है। और इसी के साथ इसमें हमें डालना है खीरा। तो एक खीरा को मैंने यहाँ पे ग्रेट कर लिया है और ग्रेट किया हुआ खीरा मैंने यहाँ पे ऐड कर दिया है। इसी से आएगा बहुत अच्छा फ्लेवर इस रायते में और ये रायता बहुत अच्छा बनेगा। तो अब हमें क्या करना है, सारी चीज़ों को अच्छे से मिलाकर मिक्स कर देना है, जिसमें जो हरे धनिए का क्रश किया हुआ पेस्ट हमने डाला है ना फ्रेंड्स, उसका और खीरे का बहुत अच्छा कॉम्बिनेशन है दही के साथ में। तो एक बार इस तरह से आप ये पहाड़ी रायता ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आलू वाले चटनी पराठे के साथ में बहुत अच्छा लगता है, या किसी भी पराठे के साथ में आप इस तरह ट्राई कर सकते हैं, बहुत ज़्यादा अमेजिंग लगती है। तो नेक्स्ट स्टेप में चले आते हैं, हमें एक और प्रिपरेशन कर लेनी है, जिसके लिए फिर से मैंने यहाँ पे हरी मिर्ची ली हुई है, मैंने दो पीस थोड़ा मोटा मोटा काट कर लिया है। चार पांच गार्लिक क्लोव्स यानी कि लहसुन की कलियाँ डाल रही हूँ मैं। रोस्ट किया हुआ मूंगफली मैंने लिया हुआ है तकरीबन दो टेबल स्पून। साथ ही इसमें हैंडफुल ऑफ कोरिएंडर लीव्स लेनी है, आधा लेमन का जूस डालना है और इसके साथ इसमें हमें नमक ऐड करना होगा और भुना कुटा हुआ ज़ीरा पाउडर डालना है। अभी इसे बिना पानी के हमें दरदरा सा ग्राइंड कर लेना है और इस तरह का इसे पेस्ट बना लेना है। देखिए अगर ज़रूरत पड़ेगी तो थोड़ा एक दो चम्मच पानी डाल लीजिएगा, उससे ज़्यादा पानी मत डालिएगा। और इस तरह का थिक पेस्ट हमारा रेडी है, इसे साइड पे कर लीजिए। अभी हमें लेना है एक बोल में एक कप गेहूं का आटा और एक कप मैदा। इसी के साथ हमें आधा कप आलू लेना है, बॉयल किया हुआ, ग्रेट किया हुआ। इसमें हमें एक छोटे चम्मच भुना और कुटा हुआ ज़ीरा पाउडर डालना है, साथ ही एक बड़े चम्मच नमक डालना है या टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डालिएगा। साथ में इसमें हमें दो टेबलस्पून ऑयल डालना है और अब इन सारी चीज़ों को अच्छे से हमें मिलाकर मिक्स कर देना है। इस तरह से आटे में आलू को बहुत अच्छे से मिला दीजिएगा, जिससे बहुत अच्छे से ये मिल जाए। तो क्योंकि आलू में होता है फ्रेंड्स मॉइस्चर, इसकी वजह से ये पूरा बंधने लगेगा। अगर आपको ज़रूरत लगे तो बिल्कुल थोड़ा थोड़ा कर कर पानी डाल लीजिएगा और पानी डालकर इसका बिल्कुल मीडियम सॉफ्ट सा डो तैयार कर लीजिएगा। यहाँ पे पानी बहुत एहतियात से आपको डालना है क्योंकि आलू में बहुत सारा मॉइस्चर होता है, आधा डो तो उसी से बन जाता है और थोड़ा ज़रूरत पड़ता है तो पानी ऐड होता है। देखिए इसे ढककर साइड पे कर लेती हूँ मैं और पाँच मिनट के रेस्ट के बाद में हमारा डो बहुत अच्छा सेट हो गया है। इस पॉइंट पे हमें इसे दोबारा गूँथ लेना है और अब हमें इसमें लगेगा सूखा फ्लावर या खुश्की। तो यहाँ पे हमें ले लेनी है सूखा फ्लावर को और उसके बाद में इसकी हेल्प से हमें इसकी लोइयाँ बना लेनी है।
ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने पूरे आटे से इतना लोया बनाकर तैयार कर लिया है और अब मैं इसी से पराठे बनाऊँगी। तो यहाँ पे हमें लेना है बेलन, चकला बेलन लेकर हमें थोड़ा सूखा फ्लावर लेना है और इसको बेल लेना है। ये देखिए पतली सी चपाती बन गई है। इस चपाती के ऊपर हमें हमारी जो चटनी हमने बनाकर रखी है ना, वो मूंगफली वाली वो चटनी लेनी है और इसके ऊपर डाल देना है। तो यहाँ पे चटनी मैंने पूरा स्प्रेड कर दिया है और अब इसे हमें फोल्ड कर देना है। तो बहुत अच्छे से दोनों तरफ से उठाकर इसे स्क्वायर फोल्ड कीजिएगा, क्योंकि हम आज इसके स्क्वायर पराठे बनाने वाले हैं। इसका शेप बनाना बहुत आसान होता है और बहुत अच्छे भी लुक में आते हैं ये पराठे और बहुत टेस्टी लगते हैं खाने में भी। तो एक बार इस तरह से ये आलू वाले चटनी पराठे को ट्राई ज़रूर कीजिएगा फ्रेंड्स, आपको बहुत अच्छा लगेगा और सुबह के नाश्ते में आप इसे बनाकर खाएंगे ना तो बहुत मज़ेदार लगता है। अभी अब जब पराठा बिल गया है तो इधर तवा लेना है, तवे पे हमें ये पराठा डाल देना है और डालने के बाद में आपको 30-40 सेकंड वेट करना है, इसकी साइड चेंज कर देनी है और फिर इसके ऊपर ऑयल या घी लगाकर इसे हल्का हल्का दबाकर सेक लेना है। यहाँ पे आपको ऑयल या घी कितना डालना है ये टोटली आपके ऊपर है। आप बहुत कम कम लगा कर भी ये पराठे सेक सकते हैं या इस तरह से हल्का हल्का दबा दबा कर सेक दीजिएगा, पराठा बहुत अच्छा सिकेगा और जितना अच्छा आपका पराठा सिकेगा उतना ज़्यादा मज़ेदार लगेगा ये खाने में। इस पराठे को फिर सब चाय के साथ में भी खा सकते हैं, बहुत ज़्यादा चटपटा मज़ेदार सा पराठा बनता है। तो यहाँ पे देखें ये बिल्कुल फुला फुला सा पराठा बनकर तैयार होता है। लगातार मैंने सारे पराठे सेक लिए फ्रेंड्स और ये देखें ये वाला पराठा बिल्कुल फुला फुला सा बना है, दोनों साइड से अच्छा सा फूल गया है। तो यहाँ पे इस तरह से दबा दबा कर सेक लेने से बहुत अच्छा खस्ता करारा क्रिस्पी सा पराठा बनता है, जो कि खाने में बड़ा मज़ेदार लगता है। तो अगर आप इस पराठे को नाश्ते में या टिफ़िन में ले जाएंगे फ्रेंड्स तो बहुत ज़्यादा अच्छी लगेगी। तो एक बार इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा, उम्मीद है आपको ये रेसिपी अच्छी लगी होगी। तो ये लीजिए हमारे सारे पराठे बनकर तैयार हो गए हैं। मैंने इसे सर्व किया है हमारे पहाड़ी खीरे के रायते के साथ में, इसी के साथ केचप भी रखा है फ्रेंड्स। तो अगर आपको चटपटा खाना पसंद है तो आपको आलू वाला पराठा चटनी के साथ में बहुत अच्छा लगेगा, बिल्कुल अलग कॉम्बिनेशन है और बहुत अच्छा टेस्ट देता है ये। एक बार इस तरह से इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। उम्मीद है अगर आप ट्राई करेंगे ना तो आप इसी तरह से पराठे बनाकर खाना पसंद करेंगे, वो भी नाश्ते में। तो एक बार ज़रूर बनाएं, कैसी लगी मुझे ज़रूर बताइएगा। ट्राई कीजिएगा फ्रेंड्स, लाइक कीजिएगा वीडियो को और फैमिली फ्रेंड्स में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर कीजिएगा। इसी के साथ अगर आप इस रेसिपी को ट्राई करते हो अपने घरों में तो मुझे अपने वैल्यूएबल फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं, मेरी वीडियो फर्स्ट टाइम देख रहे हैं फ्रेंड्स, तो आप जाएं चैनल विजिट करें, क्योंकि मैंने बहुत अच्छी अच्छी नई नई रेसिपीज़ डाली हैं। अगर आपने नहीं देखी हैं तो देखिएगा, उम्मीद आपको पसंद आएगा और आप जब ट्राई करेंगे तो बहुत अच्छी बनेगी। प्लीज़ लाइक कीजिएगा, शेयर भी कीजिएगा। फिर मिलूंगी मैं नेक्स्ट टाइम एक नई धमाकेदार ज़बरदस्त रेसिपी लेकर। तब तक अपना और अपनी फैमिली का रखें बहुत सारा ख्याल, दुआओं में याद रखिएगा। Bye, thanks for watching.